हाइ फ्रेंडस वेल्कम बेक टू माइ चैनल और मेरे तो बाल झहरते औहर आपके भी बाल झहरते एंट यह उपाई कर сторону है सअर्दियों में खास करकी यह प्रेसानी हो perspectives को सर्दियों में बाल से जूरी समस्या तो होई जाती और दूसरा है गर्म पानी से बाल धोने से बचया, बालों से प्राकिर्तिक तेल निकल जाता है और नमी की कमी हो जाती है, जिसे बाल तोटने लगते हैं, पर ठंड के दिनों में ठंडा पानी से तो बाल धोया नहीं जा सकता, तो इसलिए आप गुनगुना पानी से बाल धोया, उसके बाद है जब आप बाल धोते हैं तो उसको जल्दी सुखाने के चक्र में रगर रगर के सुखाते तो प्लीज रगर रगर के सुखाने से बचे बाल को कभी भी रगर कर सुखाना नहीं चाहिए ठपकी मार कर सुखाएं हलके हाथों से सुखाएं और उसके बाद बालों को खुला छोड़ दें और फिर उन्हें खुली हवा में प्राकृतिक तरीके से सूखने दया उसके बाद है बालों में सीधे कंगी ना सेंपू ना लगाएं ये गलती हम सभी करते हैं जब भी हम सेंपू लगाते हैं डिरेक्ट लगा लेते हैं तभी भी सेंपू में पानी मिलाकर ही लगाएं और रोज-रोज बाल धोने से बचे जैन्स लोग रोज-रोज बाल धोते हैं क कॉमल भी रखता है, कंडीशनर लगाने के बाद लगाने दें, उसके बाद ही धोयें, या वालों को तूटने से बचाता है, ठंड के दिनों मैं B12, प्रोटीन, जेंक, विटामिन सी की कमी 끝나 बाल जारता है, चुकंदर में B12 होता है आमला में विटामिन C होता है इसके अलावा काजू, सीता, फल, पदाम खाने से भी विटामिन की कमी दोर की जा सकती है अगर आप अंडा खा सकते हैं तो वो भी अच्छा है ठंड के दिनों में एक दो खजूर भी खा सकते हैं लेकिन इसका तासिर गर होता है इसलिए दिन में एक दो ही खाएं इसमें iron calcium phosphorus होते हैं तो यह बाल के लिए बहुत अच्छा है तो प्लीज दोस्तों अगर आपको यह चैनल अच्छा लगा हो तो जूरे रिए मेरे चैनल से और लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें पैल आइकन दवाएं